नमस्कार नमस्कार, राधे राधे दर्शकों, मैं Astrologer Neha Mishra. आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपने ग्रहों को, प्लैनेटों को ठीक कर सकते हैं, चाहे कुंडली में चाहे जितनी भी ख़राब से ख़राब स्थिति बन गई हो, परिस्थिति बन गई हो। गौ सेवा, गौ सेवा कैसे करी जाती है आज हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। आप केवल गौ सेवा मात्र से ही आप अपने सभी ग्रहों को, सभी प्लैनेटों को ट्रीट कर सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं। तो गौ सेवा का मैं महत्व भी बताऊंगी, गौ सेवा करते कैसे हैं, ठीक है। अगर आपका शनि ग्रह खराब है, राहु खराब है, बड़े से बड़ी प्लैनेट भी अगर आपके खराब चल रहे हैं, राहु की दशा महादशा चल रही है या फिर शनि की दशा महादशा चल रही है, शनि अष्टम में है, राहु अष्टम में है, बहुत ज़्यादा पीड़ा और मृत्यु तुल्य कष्ट होता है, तो मैं गौ सेवा का बताऊंगी कैसे आपको गौ सेवा आपको करनी है। तो गौ सेवा के लिए आपको कुछ नहीं करना है, केवल आपके घर के आसपास आपको गाय को केवल ढूंढना है। जब आप गाय को ढूंढ लोगे तो आपको कुछ नहीं करना है, गाय के माथे पर आपको जो है हल्दी और कुमकुम का आपको तिलक लगाना है पहले सबसे। उसके बाद में घर से आपको आटे की लोई लेनी है। आटे की लोई के अंदर आपको जो है एक चुटकी काला तिल, एक चुटकी हल्दी और आपको गुड़ की भेली रखनी है उसके अंदर, और थोड़ी सी दूर्वा, हरी हरी कलर की ये जो घास देख रहे हैं इसी तरीके की जो दूर्वा होती है पार्क में, यही हरी घास थोड़ा सा लेकर के उसी आटे की लोई के अंदर रख लेना और गुड़ की भेली रख लेना। उसको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद में आपको गौ माता को आपको खिलाना है, ठीक है। खिलाने के बाद में आपको गौ माता के पीछे, गौ माता की जो पूंछ है उससे आपको सात बार आपको झाड़ा लगाना है। झाड़ा मतलब गाय की पूंछ को पकड़ के आपको सात बार अपने माथे पर टच करना है, क्योंकि गाय की पूंछ में जो है राहु और शनि, ये जो पाप कतरी प्लैनेट होते हैं, उनका वास होता है वहाँ पर। तो आपको जो है सात बार आपको झाड़ा लगाना है। झाड़ा लगाते समय आपको जो है गौ माता की पूंछ पकड़ के आपको अपनी सारी परेशानियां बोलनी हैं, ठीक है, मन में प्रार्थना करना है। उसके बाद में गौ माता के पास आपको सामने आकर के खड़े हो जाना है। आटे की लोई से आपको आटे की लोई या घर से जो है मिट्टी का दीपक ला सकते हैं, उससे आपको जो है उसमें एक दीपक जलाना है। दीपक जला करके ग्यारह बार गौ माता की आरती उतारनी है, ठीक है। आरती उतारने के बाद में गौ माता की आपकी आरती उतारनी है। उतारने के बाद में आपको नौ बार जो है परिक्रमा करनी। नौ बार परिक्रमा जब आप करते हो तो आपके जो नौ ग्रह, हमारे जो प्लैनेट होते हैं हमारी कुंडली में, वो आपके बिल्कुल कंट्रोल में हो जाते हैं। जब आप एक महीने तक ये क्रिया आप करोगे, गौ माता की ये सेवा करोगे, नौ महीने आपको, नौ महीने कह रही हूँ, नौ बार आपको चक्कर लगाना है आपको गौ माता के। तो ये प्रक्रिया आपको एक महीने तक कंटिन्यू करना है। चाहे जितनी सी बड़ी से बड़ी स्थिति परिस्थिति आपके घर में ख़राब चल रही होगी, आप गौ सेवा जब आप करना ये स्टार्ट करोगे, ऑटोमेटिक आप देखोगे कि आपके जीवन में किस तरीके से परिवर्तन आना शुरू हो गया है, ठीक है। ये पूरा बहुत महत्वपूर्ण ये क्रिया है, इसको आप निभाइए। और गौ माता से जब आप परिक्रमा कर लेते हैं तो आपको जो है चरण स्पर्श करना। अगर आप नई गाय है, पहली बार गाय के पास जा रहे हैं, आपको अनुभव नहीं है, गाय आपको पता नहीं कैसे क्या उसका नेचर बिहेवियर हो, आपको पता नहीं रहता है। कुछ लोग बैंगलोर में रहते, दिल्ली में रहते, तो लोग काफ़ी डरते हैं, बोलते हैं मैम बहुत ज़्यादा डर लगता है, ऐसा तो नहीं गाय मार दे, ठीक है। तो आप गाय जहाँ पे खड़ी है तो उसकी जो धूली है, ज़मीन जहाँ पे खड़ी है, तो वहीं से दूर से ही आप स्पर्श कर सकते हो, अपने माथे पर तिलक लगा सकते हो गाय की धूली की, ठीक है। ये क्रिया आपको करनी है। और पूर्णिमा और अमावस्या वाले दिन गाय का जो कान है, ठीक है, गाय के कान में पूर्णिमा पंद्रह पंद्रह दिन में पूर्णिमा पड़ती है, ठीक है, अमावस्या भी ऐसे ही पड़ती है, कैलेंडर से आप लोग चेक कर सकते हैं। गाय के कान में आपको अपनी जो है विशेष बोलनी है। जब आप गाय के साथ ये प्रक्रिया गौ सेवा स्टार्ट कर दोगे तो गाय भी आपको मारेगी नहीं और गाय भी आपको जान जाएगी, पहचान जाएगी कि हाँ हम हमारे मालिक आ गए हैं या हमारे सेवा करने वाले आ गए हैं, तो गाय भी पहचान जाती हैं। इतने तो जानवर भी काफ़ी समझदार होते हैं, मनुष्य से ज़्यादा समझदार होते हैं और इनके अंदर प्रेम की जो भावना होती है वो कूट कूट के भरी होती है। तो गौ सेवा करना बहुत बड़ा मतलब महत्व रहता है। तो चाहे दुनिया भर की कोई भी स्थिति परिस्थिति हो, या ब्रह्मा जी ने आपकी किस्मत में कुछ किस्मत खराब भी लिख दी है या कुछ पूर्व जन्म के भी कर्म हैं, तो गौ सेवा करने मात्र से ही आपके पूर्व जन्म के कुछ कुकर्म हैं वो भी कट जाते हैं, ठीक है। तो गौ सेवा में आपको पूर्णिमा अमावस्या वाले दिन गाय के कान में आपको अपनी विशेष बोलनी है। तो ये जो विशेष हम लोग बोलते हैं कान में, गौ के कान में बोलते हैं, तो ये ब्रह्मलोक में चली जाती है, ये ब्रह्मा जी के पास चली जाती है, जो कि आपकी किस्मत आपकी बदल सकती है। जब भी आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जो शिवलिंग होता है, शिवलिंग के पास नंदी बैठा रहता है, तो नंदी के कान में अक्सर लोग कान में बोलने जाते हैं। वहाँ पर जहाँ कहीं भी शिव मंदिर होता है तो वहाँ नंदी अवश्य होता है, तो नंदी के कान में लोग बोलने जाते हैं, तो उससे क्या होता है, उसकी विशेष लोगों की पूरी होती है। तो जब आप गौ के कान में आप बोलोगे, ठीक है, डायरेक्ट आपका जो है आपका कांटेक्ट ब्रह्मलोक में आपका मैसेज चला जाएगा। गौ माता मैसेंजर हैं आपकी, ठीक है। तो आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से गौ सेवा का जो है महत्व मैंने बताया। तो इसको जितना ज़्यादा आप लोग फैला सकते हैं इस वीडियो को, उतने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके आसपास में घर के परिवार में लोग कोई परेशान चल रहा है तो उसको केवल ये गौ सेवा बस खिला बताएं। गौ सेवा में केवल आजकल लोग शहरों में केवल गुड़ खिला के चले आते हैं या बासी खाना खिला देते हैं। तो जैसा आप खिलाओगे वैसा आपको भी मिलेगा। अगर आप किसी को अच्छे कपड़े दान करते हो तो आपको भी अगले जन्म में अच्छी चीज़ें मिलेंगी। जब आप ही कुछ अच्छा नहीं करोगे तो आपको, आप उम्मीद कैसे कर सकते हो कि भगवान आपके साथ अच्छा करेगा। आप सड़े हुए केले खिलाओगे गऊ को तो आपको भी सड़े हुए केले खाने को मिलेंगे। तो जो चीज़ भी आप खाओ, अच्छा खाओगे, अच्छा दान करोगे तो वो चीज़ आपको भी प्राप्त होगी।
ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों तक पहुंच सके, लोग भी जो है इसका आनंद प्राप्त कर सके गौ सेवा का। ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए, हमारी आपसे यही अनुमति है। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। जो लोग भी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं या फिर हथेली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी, आप लोग चेक कर सकते हैं, फ़ोन नंबर कॉन्टैक्ट वगैरह आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो गौ सेवा का बहुत ज़्यादा महत्व है जो कि मैंने इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहा। तो गौ सेवा सभी को करनी चाहिए, ये गारंटी के साथ मैं कह रही हूँ। अगर चाहे जितने भी प्लैनेट्स आपके ख़राब चल रहे हों, स्थिति परिस्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही हो, गौ सेवा जिस तरीके से मैंने बताया, केवल खाना नहीं खिला के आना है। गौ सेवा को, गौ सेवा में आपको गाय को जो है पहले जो तरीके से लोई में मैंने जो बताया है वो प्लैनेट के अकॉर्डिंग ही है। आपका तिल डालना है उसमें, हल्दी डालना है उसमें, ठीक है, तो हल्दी डालेंगे उसमें आप, गुड़ की भेली रखेंगे, सारे जो है शुक्र का कारक आटा है, तिल आपका राहु और शनि का कारक है, तो सारे प्लैनेट के अकॉर्डिंग ही मैंने आपको रेमेडी बताई है। गौ माता की आपको आरती उतारनी है, उनको भोजन करवाना है, जो गुड़ की भेली आटे की लोई में लगा करके खिलाना है गौ माता को, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में गौ माता के पीछे पूंछ से आपको सात बार झाड़ा लगाना है, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद में नौ बार आपको गोल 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 परिक्रमा करनी है, नौ बार गौ माता की। गौ माता खड़ी होंगी तो उनके चारों तरफ से नौ बार आपको परिक्रमा करनी है। गौ माता का अगर चरण स्पर्श कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं स्पर्श कर सकते तो दूर से ही खड़े होकर गाय की जो धूली है उसी का ही उठा करके स्पर्श कर सकते हैं। और पूर्णिमा अमावस्या वाले दिन गाय के कान में आप अपनी विशेष बोल सकते हैं, ऐसा। तो ये क्रिया करिए एक महीने तक का। उसके बाद में आप लोग खुद नीचे कमेंट करके बताइएगा या व्हाट्सएप में बताइएगा आपको रिलीफ मिली कि नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप लोग शेयर करिए। नमस्कार, राधे राधे।